हेलो, जय हिंद दोस्तों, मैं शुभम आपका स्वागत करता हूं आपके अपने इस YouTube channel Shubham E classes में। आज की जो हमारी क्लास है वो हमारी मैथ्स यानी कि गणित की होने वाली है और आज की क्लास में हम विभिन्न टॉपिक से मिक्स प्रश्न डिस्कस करने वाले हैं। जैसा आप सभी को पता है आपके एग्जाम में मैथ्स के पंद्रह क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो ये हमारा पूरे पंद्रह प्रश्नों का आपका टेस्ट होने वाला है सेक्शन सी वाले पार्ट का। सभी को अपना टेस्ट बिल्कुल कंप्लीट लगाना है। सभी विद्यार्थी कॉपी और पेन साथ में लेकर बैठेंगे। मैं उम्मीद करूंगा सेशन आपको हेल्पफुल लगेगा। चलिए अपनी क्लास स्टार्ट करते हैं। तो देखिएगा यहाँ पे प्रश्नों की संख्या पूरे पंद्रह है और मैं यहाँ पे आपको टारगेट दे रहा हूँ बारह क्वेश्चन राइट करने का। पहला क्वेश्चन है आपके सामने स्क्रीन पर, जल्दी से आंसर दीजिएगा। और देखिएगा सभी प्रश्न आपके आर्मी के लेवल के हिसाब से ही मैंने यहाँ पे प्रिपेयर किए हैं, तो टेस्ट कंप्लीट लगाइएगा। मैं उम्मीद करूंगा आपके एग्जाम में इसी टाइप से क्वेश्चन पूछे जाएंगे और आप सभी क्वेश्चन बड़ी आसानी से करके भी आएंगे। पहला क्वेश्चन है आपके सामने स्क्रीन पर, आंसर देंगे। निम्न में से कौन सी संख्या नौ द्वारा विभाज्य है? आप इसको आप दो तरीके से कर सकते हैं। आप क्या कर सकते हो कि सभी ऑप्शन आप उठा सकते हो और हर एक ऑप्शन को आप चेक कर सकते हो। सेकंड क्या है, आपको नाइन का डिविजिबिलिटी रूल पता होना चाहिए। नाइन का डिविजिबिलिटी रूल ये कहता है कि यदि कोई भी संख्या उनके अंकों का योग नौ से भाग होता है तो वो पूरी संख्या आपकी नौ से भाग हो जाएगी। तो यहाँ पे अगर मैं ऑप्शन उठाऊं तो ऑप्शन आपका सी देखिए बिल्कुल करेक्ट आंसर है। यहाँ पे संख्या है four nine six five three. अब देखिए आप इसको डायरेक्ट कैंसिल कर सकते हैं। ये नौ आपका नौ से भाग हो जाएगा। छः और तीन कितने होते हैं, नौ होते हैं, ये भी आपका नौ से भाग हो गया। चार और पाँच कितने होते हैं, नौ होते हैं, तो ये भी आपका नौ से भाग हो गया। यानी कि इन संख्याओं का जोड़ आपका नौ से भाग होता है, तो ये पूरी संख्या आपकी नौ से भाग हो जाएगी। क्या सभी ने ऑप्शन सी को आंसर दिया है? ये डिविजिबिलिटी रूल याद रखिएगा, क्वेश्चन बन सकता है। तो बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड की तरफ। क्वेश्चन नंबर सेकंड है आपके सामने ये वाला, नीचे दिए गए समीकरण को हल करें। चलिए जल्दी से आंसर दीजिए, क्या आंसर करोगे? और देखिएगा मैं आपको ज़्यादा समय नहीं दूंगा, तुरंत क्वेश्चन को सोल्व करूंगा, राइट। अगर आपको क्वेश्चन आता है तो सेशन को पॉज करके सोल्व करिए और मेरे से पहले आप सभी को आंसर देना है। क्लियर? देखिए ये आपका है under root fifty four multiply by six.
अब रूट चौवन को रूट छः से अगर हम गुणा करेंगे तो ये कितना बनेगा? अंडर रूट छः चौके चौबीस का चार, हासिल दो, छः पंजे तीस और दो बत्तीस, तीन सौ चौबीस बन गया ये। अब रूट तीन सौ चौबीस की वैल्यू कितनी होती है? अठारह होती है, क्योंकि अठारह का स्क्वायर कितना बनता है? तीन सौ चौबीस बनता है। तो अंडर रूट तीन सौ चौबीस का मान कितना बनेगा? अठारह बनेगा। ऑप्शन आपका सी यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर है। क्या सभी ने ऑप्शन सी को आंसर दिया है? चलिए नेक्स्ट बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की तरफ। क्वेश्चन नंबर थर्ड, अब देखिए ये प्रश्न आपको देखने में बहुत आसान लग रहा है, परंतु इसमें आपके गलती के चांस बन जाते हैं। अगर आपके सामने इस टाइप का प्रश्न एग्जाम में दिखेगा तो आप जल्दबाजी में क्वेश्चन को गलत भी कर सकते हैं। प्रश्न है कि छः के जी पाँच सौ ग्राम, पाँच ग्राम है ये, सॉरी छः के जी पाँच ग्राम को आपको इस फॉर्म में लिखना है, कैसे लिखोगे? तो देखिए सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि जो वन के जी है उसके अंदर एक हज़ार ग्राम होते हैं। इतना तो क्लियर है सभी को। अब देखिए मैं क्या करता हूँ कि इन सभी को पहले ग्राम में बदल लेता हूँ। छः के जी को ग्राम में बदलूंगा तो ये छः हज़ार ग्राम हो गए। पाँच ग्राम हमको ऑलरेडी दे रखा है तो छः हज़ार पाँच ग्राम, इतना क्लियर है। तो देखिए ये आपका क्या है, ग्राम में है। हमारा आंसर किस में है, किलोग्राम में है। तो क्या करेंगे, इस ग्राम को किलोग्राम में बदलने के लिए एक हज़ार से भाग कर देते हैं। तो जैसे ही हम एक हज़ार से भाग करेंगे six point zero zero five K G आपका राइट आंसर होगा, ऑप्शन डी। जिन्होंने ऑप्शन डी को आंसर दिया है उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। क्या सभी ने ऑप्शन डी को आंसर दिया है? क्या सभी को समझ में आया है? क्वेश्चन नंबर फोर डिस्कस कर रहे हैं आपके सामने स्क्रीन पर। बीस, चालीस, पच्चीस और तीस का एलसीएम ज्ञात करें। करो जी जल्दी से, कैसे करोगे फटाफट से करिएगा। देखिए बीस, चालीस, पच्चीस और तीस। अब मैं क्या कर लेता हूँ, देखिए एलसीएम निकालने का सबका अपना अपना तरीका होता है। कुछ विद्यार्थी टेबल से करते हैं और कुछ विद्यार्थी क्या करते हैं, इनका फैक्टर करके सॉल्व करते हैं, है ना। देखिए मैं क्या करता हूँ कि ये देखो आपको एक ही पहाड़े पर कटने वाले लग रहे हैं, बीस, चालीस और तीस। इनका एलसीएम तो तीनों का हो गया एक सौ बीस, क्लियर। अब ये आपका बचा है पच्चीस, तो एक सौ बीस और पच्चीस का आपको एलसीएम निकालना है। तो यहाँ पे देखिए मैं डायरेक्ट करता हूँ, इसका छः सौ आंसर आएगा, ऑप्शन सी। जिन्होंने ऑप्शन सी को आंसर दिया है उनका आंसर करेक्ट है।
अब देखिए आपको मैं एक तरीका और बता रहा हूँ, इसको मैं रफ कर देता हूँ। आपको पता है कि जो जितनी भी संख्याएं हैं इनका अगर कोई भी एलसीएम होगा तो ये संख्याएं उसको पूरी पूरी भाग कर देंगी। समझ पा रहे हो? तो आप ऑप्शन से भी चेक कर सकते हो। मान लो आपको संख्याएं काफ़ी बड़ी बड़ी दे दी, अब एलसीएम तो 600 निकालने में आपको समय लग सकता है ना, आप ऑप्शन चेक कर लो। देखिए अगर मैं 800 को अगर 30 से भाग कर रहा हूँ तो 830 से भाग ही नहीं हो रहा। अगर मैं 400 को 30 से भाग करूँगा तो 400 भी 30 से भाग नहीं हो रहा, 500 भी 30 से भाग नहीं होगा, जबकि आपकी जो संख्या है वो इन चारों से भाग होनी चाहिए। तो 600 ही इकलौता ऐसा नंबर है जो इन सबसे भाग हो जाएगा, तो ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर वैसे भी होगा। क्लियर है? चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव देखिएगा, सामने स्क्रीन पर है, इसका आंसर देंगे जल्दी से। प्रश्न है कि एक परीक्षा में चित्रा ने, ये चित्रा है ठीक है, अठावन पॉइंट पाँच अंक प्राप्त किए जो अठहत्तर प्रतिशत अंक प्राप्त करने के बराबर थे। परीक्षा में कितने अंकों, परीक्षा कितने अंकों की थी? बताइए जल्दी से। सिंपल सा प्रश्न है, सिर्फ हल्का सा दिमाग लगा के आप सॉल्व कर सकते हैं। देखिए चित्र ने क्या किया है कि अट्ठावन पॉइंट फाइव अंक प्राप्त किए हैं जो कि अठहत्तर प्रतिशत के बराबर हैं। ये जो अट्ठावन पॉइंट पाँच अंक हैं ये अठहत्तर प्रतिशत के बराबर हैं। बताना है कि परीक्षा कितने अंकों की थी, यानी कि आपको टोटल अंक बताने हैं हंड्रेड परसेंट की वैल्यू। यहाँ पे आप क्वेश्चन मार्क लगा दो, या मैं ऐसा कर लेता हूँ, यहाँ पे एक्स लिख लेता हूँ। इतना तो समझ में आया है। अब क्या करो, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, आपका आंसर आ जाएगा। अट्ठावन पॉइंट पाँच को सौ से मल्टीप्लाई करूँगा तो five eight five zero, clear. और डिवाइड में क्या बनेगा आपका सेवेंटी एट इंटू एक्स। अब इसको कैंसिल करेंगे, देखिए किससे कैंसिल हो रहा है, तेरह से करता हूँ, तेरह छिक्के अठहत्तर। अब देखिए तेरह चौके बावन, तेरह पंजे पैंसठ, यहाँ पे चार सौ पचास। फिर छः को कैंसिल करके देख लेते हैं, छः सत्ते बयालीस और यहाँ पे छः पंजे तीस। एक्स की वैल्यू कितनी आई है सेवेंटी फाइव, तो यहाँ पे ऑप्शन डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्या सभी ऑप्शन डी को आंसर दे रहे हैं? मैं उम्मीद करूंगा सभी ने ऑप्शन डी को आंसर दिया होगा। सिक्स्थ नंबर क्वेश्चन देखिए जल्दी से। चलिए क्वेश्चन है कि किसी वस्तु को बहत्तर रुपये में बेचने पर दस प्रतिशत की हानि होती है, छियानवे रुपये में बेचने पर कितने प्रतिशत का लाभ अथवा हानि होगी? करिए जल्दी से सोल्व।
तो यहाँ पर देखिए, पहले एक छोटी सी चीज़ समझिए, दस प्रतिशत की हानि हुई है बहत्तर रुपये में बेचने पर, तो जो हानि परसेंट है जो सोल्व करने के बाद आपका बहत्तर आया है ना, ये आपका हंड्रेड माइनस लॉस परसेंट के बराबर है। अगर प्रॉफिट परसेंट लिखेंगे तो हम क्या करेंगे, हंड्रेड प्लस प्रॉफिट परसेंट लिखेंगे। ये छोटी सी बात तो आपको पता ही होगी। देखिए अब कि बहत्तर रुपये में किसी चीज़ को बेच रहे हैं तो दस प्रतिशत की हानि हो रही है, यानी कि ये जो बहत्तर रुपये है ये नाइन्टी परसेंट की वैल्यू के बराबर है। क्लियर है ना? लॉस को हम हंड्रेड माइनस लॉस परसेंट लिखते हैं। तो बोल रहा है कि छियानवे रुपये में अगर हम उस वस्तु को बेचेंगे तो कितने प्रतिशत का लाभ अथवा हानि होगी। यहाँ पे हमने एक्स परसेंट लिख लिया क्योंकि ये हमको निकालना है। आप क्या करो, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो। जैसे ही क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो 96 सिक्स इंटू नाइन्टी और नीचे आपका 72 इंटू एक्स बनेगा। परसेंट से परसेंट कैंसिल हो जाता है ये तो। आप देखिए सॉल्व करते हैं फटाफट। किससे करूं, नौ से करता हूं। देखिए नौ दहा नब्बे और नौ आठ बहत्तर, आठ से कैंसिल करूंगा तो कितना बनेगा, बारह आठ छियानवे, तो यहाँ पे बारह बन गया। तो यहाँ पे जो x की वैल्यू आई है वो कितनी आई है आपकी, 120 आ गई। बारह गुणा दस एक सौ बीस। अब ये 120 है, यानी कि हमको दिखाई दे रहा है कि 100 से एक्स्ट्रा है तो प्रॉफिट हो रहा है। और प्रॉफिट को कैसे लिखते हैं, हंड्रेड प्लस प्रॉफिट परसेंट। तो देखिए ये जो 120 है ना, ये किसकी वैल्यू है, हंड्रेड प्लस प्रॉफिट परसेंट की वैल्यू है। तो अगर मैं 120 में से 100 निकाल दूं तो प्रॉफिट परसेंट कितना बचा आपका, 20 परसेंट। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन सी करेक्ट आंसर होगा, 20 प्रतिशत का लाभ हुआ है। क्या सभी ने ऑप्शन सी को आंसर दिया है? सेवन नंबर क्वेश्चन देखिए जी आपके सामने स्क्रीन पर, आंसर दीजिएगा जल्दी से। आज का टेस्ट आपके बिल्कुल आर्मी लेवल का सेट किया है। अगर आप यहाँ पे पंद्रह में से पंद्रह भी अचीव करेंगे तो मुझे बिल्कुल भी हैरानी नहीं होगी। बस टेस्ट कंप्लीट लगाइएगा, वीक में एक बार ही आपका मैथ्स का टेस्ट लगता है। देखिए बोला है कि वन रेशो फाइव के अनुपात को दशमलव में कैसे दर्शाया जा सकता है, कैसे करोगे? देखिए वन रेशो फाइव को मैं वन बाई फाइव लिख सकता हूँ। आप इसको सोल्व कर लो, एक को पाँच से भाग ही तो करना है, ज़ीरो आएगी, फिर यहाँ पे ज़ीरो बनेगा तो यहाँ पे कितना बनेगा, ज़ीरो पॉइंट टू आपका करेक्ट आंसर है। अब देखिए इसको तो एक्सप्लेन मैं नहीं करने वाला, ये तो आप कर ही लोगे ना, इसमें तो एक्सप्लेन करने की ज़रूरत ही नहीं है, और ना ये क्वेश्चन किसी का गलत भी होना चाहिए।
सभी का सही होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर आठ देखिए सामने स्क्रीन पर। चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करिए जल्दी से, इसका पोस्टमार्टम करेंगे क्वेश्चन का। क्वेश्चन है कि P एक काम को दस दिन में तथा Q उसी काम को पंद्रह दिन में करता है। यदि वे साथ मिलकर पाँच दिनों तक काम करते हैं तो वे उस काम का कितना भाग पूरा करेंगे? ये क्वेश्चन है जी। सॉल्यूशन पर चलते हैं, आप खुद से ट्राई करिएगा पहले। देखिए बोला है कि P किसी काम को करता है दस दिन में और Q उस काम को करता है जी पंद्रह दिन में। क्लियर? सबसे पहले हमको काम पता होना चाहिए कि काम कितना है। तो देखिए जो भी इनके बीच का एलसीएम होता है वो टोटल यूनिट ऑफ वर्क होता है, काम के बराबर होता है। इनके बीच का एलसीएम कितना है जी? तीस है, और तीस क्या है हमारा टोटल यूनिट ऑफ वर्क है, टोटल काम है। अब यहाँ पर समझिए, दस या तीस होते हैं और पंद्रह दूनी तीस होते हैं। ये तीन क्या है? P की कार्य करने की क्षमता है एक दिन की, और ये दो है Q के कार्य करने की क्षमता एक दिन की। बोला है कि दोनों साथ मिलकर पाँच दिनों तक काम करते हैं। देखिए दोनों की एफिशिएंसी का टोटल करूंगा तो तीन और दो कितना बनेगा? पाँच बनेगा। एक दिन की दोनों की कार्य करने की क्षमता पाँच है और दोनों पाँच दिन तक काम करेंगे तो फाइव इंटू फाइव दोनों पच्चीस यूनिट काम कंप्लीट कर देंगे। तो आपको यही बताना है कि वे काम का कितना भाग पूरा करेंगे। देखिए काम है टोटल तीस यूनिट है ना, कितना यूनिट इन्होंने कंप्लीट किया है? ट्वेंटी फाइव यूनिट। बस सॉल्व कर लो अपना, पाँच पंजे पच्चीस, पाँच छः के तीस, फाइव बाई सिक्स आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी। ये पूरे काम का पाँच बटा छः भाग कंप्लीट करेंगे। समझ पाए हो? और क्या सभी ने आंसर सही दिया है? चलिए नाइन नंबर क्वेश्चन देखिएगा सामने स्क्रीन पर, वेरी इंपॉर्टेंट। इसको क्या करता हूँ, चलिए ऐसे ही कर लेते हैं सोल्व, है ना। दिखाई तो सभी को दे रहा होगा। आंसर दीजिए कि 30 लीटर नमक के घोल में पाँच प्रतिशत नमक है, इस घोल में कितने लीटर पानी और मिलाया जाना चाहिए ताकि परिणामी घोल में नमक की मात्रा तीन परसेंट हो जाए। अब देखिए सबसे पहले आपको पता होना चाहिए नमक घोल कितना है, टोटल तीस लीटर का घोल है जिसमें पाँच परसेंट नमक है। अब तीस का आपको पाँच परसेंट निकालना पड़ेगा पहले। क्लियर? देखिए ये एन से नमक लिख लेता हूं मैं, सॉरी एस से लिखते हैं, एस से सॉल्ट है और ये डब्ल्यू से आपका वाटर है। अब तीस का पाँच परसेंट कितना होगा जी? सिंपल सी बात है, कितना होगा? वन पॉइंट फाइव होगा।
तीस का पाँच परसेंट वन पॉइंट फाइव। क्लियर है? अब देखिए इस वाटर को तो आपको देखना ही नहीं है, हम बेसिक से कर लेंगे। रफ कर देता हूँ सबको। टोटल तीस लीटर घोल है, जिसके अंदर वन पॉइंट फाइव जो है वो नमक की मात्रा है, वन पॉइंट फाइव लीटर। अब देखिए इस घोल में कितने लीटर पानी मिलाना है, डिवाइड बाई तीस लीटर का घोल है, घोल में आपको पानी मिलाना है, हमको नहीं मालूम कितना मिलाना है तो हमने यहाँ पे एक्स कर लिया कि जो नमक की मात्रा है वो तीन परसेंट रह जाए, तो यहाँ पे नमक जो आपका है वो तीन परसेंट होना चाहिए। अब अब तीन परसेंट है तो परसेंटेज हटा के मैं क्या कर लेता हूँ, थ्री डिवाइड बाई हंड्रेड कर लेता हूँ। क्या इतना सभी को समझ में आया है ये बताइए। अब आगे चलते हैं, देखिए क्रॉस मल्टीप्लाई करिएगा तो ये आपका एक सौ पचास बनेगा, बराबर तीस तिया नब्बे प्लस तीन एक्स। अब नब्बे इधर जाके अगर एक सौ पचास में माइनस होगा तो यहाँ पे आपका साठ बनेगा और यहाँ पे आपका तीन एक्स ऑलरेडी है, तो तीन से भाग करिएगा साठ को तो यहाँ पे ट्वेंटी बनेगा। एक्स की वैल्यू कितनी आई है, ट्वेंटी आई है। ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर होगा। उसमें बीस लीटर पानी और मिलाएंगे तब जाके नमक आपका तीन परसेंट बनेगा। समझ गए? चलिए फिर दस नंबर क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, स्क्रीन पर है जी, आंसर दीजिएगा। क्वेश्चन अच्छा है और सिंपल भी है। प्रश्न है कि एक निश्चित धनराशि पर बारह प्रतिशत की दर से छः वर्ष तथा बारह वर्ष में अर्जित साधारण ब्याज का अनुपात कितना होगा। साधारण ब्याज यानी कि सिंपल इंटरेस्ट, फॉर्मूला सभी को पता है, मूलधन गुणा दर गुणा समय डिवाइड बाई हंड्रेड। क्लियर? अब देखिए इसको मैं रफ करता हूं सबको, फॉर्मूला मैंने बस वैसे ही याद दिलाया है। देखिए अब, अब यहाँ पे हमको धनराशि नहीं पता, मैं क्या कर लेता हूँ, धनराशि को एक मान लेता हूँ। आप मूलधन कुछ भी मानिए, एक दो तीन चार दस पंद्रह सौ पचास, आंसर पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। एक मान लेता हूँ, कैलकुलेशन आसान हो जाएगी। देखिए अब मूलधन गुणा, मूलधन हमने एक माना है, ठीक है, प्रिंसिपल यानी कि मूलधन हमने एक माना है। मूलधन गुणा दर कितनी है, बारह परसेंट, समय कितना है पहले केस में छः वर्ष, और डिवाइड बाई हंड्रेड। अब यहाँ पे क्या है, मूलधन हमारा एक ही है, दर कितनी है जी बारह प्रतिशत, और दूसरे केस में समय भी हमको बारह वर्ष दे रखा है और डिवाइड बाई हंड्रेड। क्लियर है? देखिए ये भी साधारण ब्याज है, ये भी साधारण ब्याज का फॉर्मूला है। हमको दोनों के साधारण ब्याज का अनुपात ही तो निकालना है।
ध्यान रखिएगा ये सौ और ये सौ आमने सामने वाले कैंसिल हो गए। बारह छिके बहत्तर रेशो बारह गुणा बारह एक सौ चौवालीस। और कैंसिल कर लेते हैं, बारह छिके बहत्तर और ये बारह से आपका पूरा कैंसिल हो गया। तो यहाँ पे छः कम छः, छः दूनी बारह, वन रेशो टू आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए। क्या सभी ने ऑप्शन ए को आंसर दिया है? मैं उम्मीद करूंगा सभी ने ऑप्शन ए को आंसर दिया है। क्वेश्चन नंबर इलेवन देखिएगा जल्दी से। चलिए आंसर देना शुरू करेंगे, इस क्वेश्चन का पोस्टमार्टम करिए फटाफट से। अब यहाँ पे ऐसा करो, जो इंग्लिश मीडियम वाले विद्यार्थी है ना, वो क्वेश्चन को इंग्लिश में एक बार पढ़ लो, हम हिंदी लैंग्वेज में सॉल्व करेंगे भाई। क्वेश्चन है कि नरेश और सुपर्णा की वर्तमान आयु का अनुपात सात रेशो तीन है। अब से तीन साल बाद उनकी आयु का अनुपात दो रेशो एक होगा। नरेश की वर्तमान आयु बतानी है। देखिए ये एन से नरेश है, ये एस से आपकी सुपर्णा है, ठीक है। एन से नरेश, एस से सुपर्णा। वर्तमान आयु का रेशो कितना है? सेवन रेशो थ्री है। तीन साल बाद, प्रेजेंट से तीन साल बाद रेशो कितना है? टू रेशो वन है। सबसे पहले मैंने आपको तरीका बताया हुआ है। सबसे पहले चेक करिए कि क्या रेशो में डिफरेंस बराबर है। अगर रेशो में डिफरेंस बराबर है तो कोई बात नहीं, और अगर बराबर नहीं है तो डिफरेंस बराबर करना पड़ेगा। देखिए यहाँ पे डिफरेंस दो का है, यहाँ पे डिफरेंस पाँच का है, तो डिफरेंस बराबर नहीं है। अब डिफरेंस बराबर करने के लिए क्या करेंगे, देखिए इनके बीच का डिफरेंस एक है, ऊपर वालों के बीच का डिफरेंस कितना है, चार है। दोनों के डिफरेंस को क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे। तो क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं तो ये आपका नरेश है, ये आपकी सुपर्णा है। क्रॉस मल्टीप्लाई करने के बाद कितना बनेगा, यहाँ पे आठ बनेगा और यहाँ पे आपका चार बनेगा और यहाँ पे आपका सेवन रेशो थ्री रहेगा। अब देखिए डिफरेंस क्या है, दोनों के रेशो में एक का डिफरेंस है, तो यहाँ पे आपकी बात बन गई। अब इसको भूल जाओ, नया रेशो आपका ये बना है। तो यहाँ पर रेशो में डिफरेंस कितने का है जी, एक का है। वर्षों में डिफरेंस कितने का है, तो तीन साल का था। एक रेशो की वैल्यू तीन के बराबर है, एक रेशो की वैल्यू तीन वर्ष के बराबर। नरेश की वर्तमान आयु बतानी है, ये नरेश है, प्रेजेंट आयु का रेशो सेवन, तो अगर एक रेशो की वैल्यू तीन है तो सेवन रेशो की value seven into three twenty one, तो ट्वेंटी वन ईयर आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए। जिन्होंने ऑप्शन ए को आंसर दिया है उनका आंसर करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए फटाफट से, क्वेश्चन नंबर बारह।
क्वेश्चन है कि चार संख्याएं ए, बी, सी और डी इस प्रकार हैं कि उनका औसत उनतालीस है। ए बी का औसत उनतीस पॉइंट पाँच है, तो सी और डी का औसत क्या होगा? देखिए चार संख्याएं हैं ए, बी, सी और डी। कितनी हैं टोटल संख्याएं? चार हैं। अगर मैं इन चारों संख्याओं को उनतालीस से गुणा कर दूं जो कि इनका औसत है, तो इन चारों संख्याओं का टोटल आ जाएगा आपके सामने। तो नौ चौके छत्तीस का छः हासिल तीन, चार तिया बारह और तीन पंद्रह, एक सौ छप्पन। आगे बोला है कि ए और बी का औसत उनतीस पॉइंट पाँच है। अब देखिए यहाँ पे ये ए और बी कितनी संख्याएं हैं? दो संख्याएं हैं। इनका औसत कितना है? ट्वेंटी नाइन पॉइंट फाइव है। अगर मैं इसको मल्टीप्लाई करूंगा तो कितना बनेगा? इसको मल्टीप्लाई करने के बाद ये आपका फिफ्टी नाइन बनेगा। फिफ्टी नाइन ही बनेगा ना? दोबारा से चेक करिए, उनतीस पॉइंट पाँच को दो से मल्टीप्लाई करिए, कितना बन रहा है जी? उनतीस पॉइंट पाँच को दो से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आपका फिफ्टी नाइन ही बनेगा। तो अब मैं क्या करता हूँ, इन चारों संख्याओं के टोटल में से इन दो संख्याओं का टोटल निकाल देता हूँ, पहली दो संख्याओं का। देखिए एक सौ छप्पन में से फिफ्टी नाइन को माइनस करते हैं, सोलह में से नौ गए सात, चौदह में से पाँच गए, सोलह में से नौ गए सात, और यहाँ पे चौदह में से पाँच गए नौ, नाइन्टी सेवन आपका बचा है। और ये क्या है? सी और डी का टोटल है। क्लियर? परंतु हमको इनका भी औसत निकालना है, तो नाइन्टी सेवन टोटल है। टोटल संख्या ये कितनी है? दो है, तो दो से भाग कर दो, इन सी और डी का भी औसत आ जाएगा। दो चौके आठ, दो अट्ठे सोलह, दो पंजे दस, forty eight point five. Option A correct answer है। क्या सभी ने ऑप्शन ए को आंसर दिया है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आपके सामने है स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर तेरह। क्वेश्चन नंबर तेरह है कि एक कार छः घंटे में 240 किलोमीटर दूरी तय करती है। डेढ़ गुना दूरी उतने ही समय में तय करने के लिए कार की गति में कितने की वृद्धि की जानी चाहिए? चलिए देखिए, सबसे पहले हमको कार की गति निकालनी पड़ेगी। ये समय आपको दे रखा है ऑलरेडी। स्पीड का फॉर्मूला क्या होता है जी? Distance upon time. Distance हमको 240 किलोमीटर दिया है, समय हमको 6 घंटे दिया है, तो यहाँ पे आपका 40 किलोमीटर प्रति घंटा ये आपकी स्पीड आए। बोला है कि डेढ़ गुना दूरी उतने ही समय में तय करनी है। देखिए टोटल दूरी थी 240 किलोमीटर, 240 का डेढ़ गुना निकाल लो भाई। डेढ़ गुना क्या होता है? 1.5 है ना।
तो 1.5 को करेंगे सोल्व, तो यहाँ पे पंद्रह बटे दस कर लो और फिर आगे उसको सॉल्व कर लो, है ना। पाँच या पंद्रह, पाँच दूनी दस, दो से कैंसिल करूँगा तो ये आपका 120 बनेगा, यानी कि 360 किलोमीटर आपकी डेढ़ गुना दूरी बनेगी। कितनी बनेगी? 360 किलोमीटर। इसको रफ करता हूँ, यहाँ पे थोड़ा स्पेस कम है। तो देखिए यहाँ पे क्या बना आपका, एक मिनट, डेढ़ गुना दूरी जो कि कितनी बनी है 360 किलोमीटर, उतने ही समय में तय करनी है। छः घंटे समय दे रखा था, इसको छः घंटे में ही तय करना है। तो स्पीड कितनी आई आपकी अब 60 किलोमीटर प्रति घंटा, 60 किलोमीटर प्रति घंटा। गति में कितने की वृद्धि की गई है? पहले 40 किलोमीटर प्रति घंटा स्पीड थी, अब 60 किलोमीटर प्रति घंटा स्पीड है, तो टोटल 20 किलोमीटर प्रति घंटा स्पीड की वृद्धि की गई है। ऑप्शन आपका बी बिल्कुल राइट आंसर है। सभी को समझ में आया होगा ये वाला प्रश्न। चलिए चौदह नंबर क्वेश्चन देखिएगा, आज का सेकंड लास्ट क्वेश्चन है और थोड़ा सा अच्छे लेवल का प्रश्न है। बोला है कि एक समबाहु त्रिभुज की ऊंचाई 15 सेंटीमीटर है, इस त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होगा? देखिएगा फॉर्मूला पता है ना तो क्वेश्चन बहुत आसानी से सॉल्व होगा, अगर फॉर्मूला ही नहीं पता तो क्या ही कर लोगे। देखिए समबाहु त्रिभुज की जो ऊंचाई है, हाइट, उसका फॉर्मूला होता है root three by two A. ये ए क्या है? भुजा है। समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल भी निकालना है तो क्षेत्रफल का फॉर्मूला भी पता होना चाहिए। एरिया का क्या होता है? Root three by four A square. Clear है? अब देखिए ऊंचाई हमको दे रखी है तो पहले ये वाला फॉर्मूला लगा के हम ए की वैल्यू निकाल लेते हैं। Root three by two A, इसकी वैल्यू दे रखी है आपको पंद्रह। क्लियर? अब ये दो इधर जाके जब पंद्रह में मल्टीप्लाई होगा तो यहाँ पे देखिएगा root three A is equal to thirty बनेगा। क्लियर? तो ये इस रूट तीन को यहाँ से हटा के ये कहाँ चला जाएगा? रूट थ्री आपका डिवाइड में चला जाएगा। अब इसको हमको रेशनलाइज करना पड़ेगा। रेशनलाइज तो पता है ना कि अगर किसी संख्या के नीचे अंडर रूट आ जाए तो नीचे वाले अंडर रूट को हटाने के लिए इस अंडर रूट वाली संख्या को एक बार ऊपर और एक बार नीचे मल्टीप्लाई करते हैं। क्लियर? तो देखिए ये आपका बनेगा थर्टी रूट थ्री और रूट थ्री को रूट थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना बनेगा? केवल तीन बनेगा।
तो यहाँ पे आपका दस रूट तीन जो है वो कितना आ गया, ए की वैल्यू कितनी आ गई है, दस रूट तीन आ गई। देखिए आपको देखने में लंबा लग रहा है क्योंकि मैं आपको समझा रहा हूँ, अगर आपको आता है सोल्व करेंगे तो ये क्वेश्चन आप तीस सेकंड के अंदर कर देंगे, इससे कम में भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे ए की वैल्यू आ गई आपकी दस रूट तीन। अब मैं सबको रफ कर दूँ, किसी का कोई इशू तो नहीं। देखिए ये मैंने कर दिया रफ, ए की वैल्यू कितनी है जी, दस रूट तीन है। क्षेत्रफल का फॉर्मूला बताया था मैंने आपको, root three by four A square. तो करो यहाँ पे root three by four, A की वैल्यू दस रूट तीन है तो इसको दो बार लिख लो, दस रूट तीन और गुणा दस रूट तीन, स्क्वायर करना था इसलिए मैंने दो बार लिख लिया। अब देखिए आगे सोल्व करिएगा, देखिए रूट थ्री बाई फोर गुणा दस को दस से गुणा करेंगे सौ बनेगा, रूट तीन को रूट तीन से गुणा करेंगे तो तीन ही रह जाएगा। क्लियर। चार से कैंसिल करूंगा तो यहाँ पे बनेगा आपका ट्वेंटी फाइव, भाग करने पर देखिए पच्चीस या पचहत्तर और यहाँ पे रूट तीन है तो सेवेंटी फाइव रूट तीन वर्ग सेंटीमीटर करेक्ट आंसर हो गया ऑप्शन सी। क्या सभी ने ऑप्शन सी को आंसर दिया है? क्वेश्चन लंबा नहीं है, फॉर्मूला पता है तो एक चीज़ निकाल के दूसरी चीज़ आपको निकालनी है, बस दोनों फॉर्मूले पता होने चाहिए। पंद्रह नंबर क्वेश्चन देखिएगा, आज का लास्ट क्वेश्चन, ये टाइप भी आपके एग्जाम में पूछा गया था आपका, अरिथमेटिक प्रोग्रेशन है आपका, एपी वाली सीरीज है कि समांतर श्रेणी पाँच ग्यारह सत्रह में तेईसवां पद क्या होगा। सिंपल सा है, ये भी आपको फॉर्मूला मालूम होना चाहिए, ये टाइप पूछा जाता है एग्जाम में। देखिए आपको एनथ टर्म का फॉर्मूला पूछा है, आपको एनवा पद निकालना है, यानी कि आपको एनवा पद निकालना है, एन ट्वेंटी थ्री की वैल्यू निकालनी है। एनवा पद निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, A plus N minus one D. A क्या होती है, जो पहली संख्या है फाइव, प्लस एन क्या है, जो आपको पद निकालना है, एन माइनस वन करेंगे तो ये आपका बाईस बनेगा, और डी कितना है आपका, इनके बीच का जो कॉमन डिफरेंस होता है उसको हम डी बोलते हैं, जो कि कितना है छः है, तो गुणा छः कर दो। करिए अब जल्दी से, फाइव प्लस छः दूनी बारह का दो हासिल एक, छः दूनी बारह और एक तेरह, एक सौ बत्तीस में पाँच जोड़ेंगे तो एक सौ सैंतीस बनेगा, और यही ऑप्शन ए आपका राइट आंसर भी होगा। जिन्होंने ऑप्शन ए को आंसर दिया है उनका आंसर करेक्ट है। और देखिएगा इसका जो पीडीएफ है वो आपको हमारे Telegram Channel पे मिल जाएगा, मैं बताना भूल गया आपको शुरू में। Telegram Channel का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। Clear? Like share and subscribe जरूर करिएगा। यहाँ पे आपके पूरे पंद्रह प्रश्नों का सेट कंप्लीट होता है। बताइएगा सेशन आपको कैसा लगा, आज की क्लास में आपका स्कोर कितना हुआ है। टारगेट मैंने आपको दिया था बारह क्वेश्चन राइट करने का। चलिए मिलते हैं कल, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।